Haryana के राज्यसभा सदस्य kartikeya sharma के निर्वाचन को चुनौती देने वाली याचिका पर पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट ने सुनवाई बीस दिसंबर तय की है। कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता ajay makan ने यह याचिका दाखिल की है। याचिका में कहा गया कि राज्यसभा के लिए kartikeya sharma का चुनाव दस जून दो हज़ार बाईस को हुआ था। कार्तिकेय से अधिक वैध वोट हासिल होने पर ajay makan को निर्वाचित घोषित करने के निर्देश देने की मांग की गई है। Haryana से राज्यसभा की दो सीटों के लिए चुनाव हुए थे। इसमें माकन ने कांग्रेस पार्टी के टिकट पर चुनाव लड़ा था। हाईकोर्ट को बताया गया कि मतपत्रों की वैधता जांच के दौरान ये देखा गया कि कुल नवासी मतों में से एक मतदाता ने अपनी पसंद के रूप में मतपत्र पर एक अंक के बजाय नाम पर चिन्ह लगाया था। रिटर्निंग ऑफिसर ने नियम के तहत उस मतपत्र को अमान्य बताकर खारिज कर दिया। याचिका के अनुसार याचिकाकर्ता के चुनाव एजेंट बीबी बत्रा, जो Haryana विधानसभा के मौजूदा विधायक हैं, उनके द्वारा लिखित में आपत्ति दर्ज कराई गई थी, जिसमें विशेष रूप से बताया गया था कि ये वोट निर्धारित नियमों के खिलाफ था। एजेंट ने अपनी आपत्ति में विशेष रूप से यह भी बताया कि नियमों के तहत निर्धारित उचित कॉलम में वोट को चिन्हित नहीं किया गया है, ऐसे में यह वोट अमान्य है। हालांकि रिटर्निंग ऑफिसर ने बिना कोई वैध कारण बताए उपरोक्त आपत्ति को खारिज कर दिया था। कोर्ट को बताया गया कि रिटर्निंग ऑफिसर ने नियमों के अनुसार उसकी शिकायत पर कार्रवाई नहीं की। अगर उस आपत्ति को स्वीकार कर लिया जाता तो वो राज्यसभा के लिए चुने जाते। कोर्ट से मांग की गई है कि इस याचिका के विचाराधीन रहने तक चुनाव का रिकॉर्ड सुरक्षित रखा जाए। Video desk, Amar Ujala dot com.
Amar Ujala अब आपके टीवी पर भी। अपने स्मार्ट टीवी पर यूट्यूब पर सर्च करें Amar Ujala, चैनल सब्सक्राइब करें और देखें ताज़ा खबरें, वो भी एच डी क्वालिटी में।